सो हाय गाइस आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं LeetCode का एक क्वेश्चन एड टू नंबर्स जिसमें हमको दो लिंक लिस्ट दी हुई है, जिसमें नंबर जो है वो रिवर्स ऑर्डर में है और हमको उनको सम करके एक न्यू लिंक लिस्ट देना है, जिसमें भी नंबर जो होंगे वो रिवर्स ऑर्डर में रहेंगे। तो कुछ चीज़ें जो है नोटिस करने वाली वह है कि लिंक लिस्ट की जो साइज़ है दोनों की, वो मे बी सेम नहीं हो सकती है और लेट से दोनों में से मैक्सिमम साइज़ है एक्स तो हमारी जो आंसर आंसर लिंक लिस्ट जो है उसकी साइज़ या तो एक्स हो सकती है या फिर एक्स प्लस वन हो सकती है। एक्स प्लस वन कब होगी? जब जो लास्ट डिजिट्स है उनमें जो सम करने पे कैरी आ रही है तो वो कैरी ज़ीरो नहीं है तो हमको एक और नोड ऐड करना पड़ेगा। लेट से हमारे पास सिर्फ दो, एक एक नोड की दो लिंक लिस्ट है जिनमें वैल्यूज है सिक्स और एक में है फाइव, तो इनका सम जो हो गया वो इलेवन हो गया, जो दोनों की मैक्सिमम साइज से भी प्लस वन है। तो ये चीज़ें कुछ नोटिस करनी है और इसके बाद हम इसका कोड देख लेते हैं। तो इनिशियली हम कैरी जो इनिशियलाइज़ करते हैं वो ज़ीरो से, क्योंकि इनिशियली जो फर्स्ट डिजिट में कोई कैरी नहीं है हमारे पास, और हम एक लिंक लिस्ट इनिशियलाइज़ करते हैं जिसका हम first node equal to zero दे देते हैं। ये मैं बाद में बताता हूँ कि हम ज़ीरो क्यों दिया है, क्योंकि हमको कुछ इनिशियलाइज़ करना था तो हमने ज़ीरो से इनिशियलाइज़ कर दिया, और जब हम इसको रिटर्न करेंगे तो इसकी, इसका जो नेक्स्ट पॉइंटर है वो रिटर्न कर देंगे, तो वहाँ से हमारा आंसर रिटर्न हो जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, आ, हम एक वाइल लूप लगा रहे हैं जिसमें L one not equal to null and L two not equal to null कर रहे हैं। मीन्स हम वहाँ तक जा रहे हैं जहाँ तक आ, दोनों लिंक लिस्ट में नोड्स है। मीन्स लेट से दोनों की साइज़ अगर आ, एक की साइज़ थ्री है और एक की साइज़ फाइव है, तो हम साइज़ थ्री तक जा रहे हैं। तो साइज़ थ्री तक क्या होगा, दोनों की वैल्यूज़ ऐड होके हमारे लिंक लिस्ट में जो नोड है उसमें स्टोर होगी। सो, हम क्या कर रहे हैं, answers next equal to new link list node, और इसमें हम डाल रहे हैं एल वन की वैल्यू, एल टू की वैल्यू और जो कैरी आया है। अब ये तो हमारा जो सम आ गया वो है, जो कि वन डिजिट में भी हो सकता है और टू डिजिट में भी हो सकता है। तो उस जगह पे हम क्या स्टोर करते हैं, जो है रिमाइंडर स्टोर करते हैं। जैसे सिक्स और फाइव है, जैसे सिक्स और सिक्स है तो हमारा सम क्या आया, ट्वेल्व आया। तो हम वहाँ पे सम में क्या लिखते हैं, टू, और जो वन है वो कैरी में जाता है। तो इसका जब हम टेन से मॉड्यूलो लेंगे तो हमारे पास रिमाइंडर आ जाएगा, और वो रिमाइंडर हमारे सम वाले सम वाले लिंक लिस्ट में, लिस्ट नोड में सेव हो जाएगा। और जो हमारा क्वेश्चन आया, जैसे in in case of twelve the question is ten और we can say one, the question is one, so we need to take carry of one. So हम हमारी कैरी की जो वैल्यू है उसको अपडेट कर रहे हैं। एल वन जो भी हमारा सम आया है, ये हमारा सम ही लिखा हुआ है, और इसको हम अगर टेन से डिवाइड कर देंगे तो हमारा कैरी आ जाएगा। जैसे सम फिफ्टीन है, टेन से डिवाइड करेंगे तो वन कैरी आ जाएगा।
तो उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, तीनों के पॉइंटर्स बढ़ाते जा रहे हैं। एल वन का भी पॉइंटर नेक्स्ट पे जा रहा है, एल टू का भी नेक्स्ट पे जा रहा है और हमारा आंसर का पॉइंटर भी नेक्स्ट पे जा रहा है। उसके बाद ये जो दो वाइल लूप्स हैं ये साइमल्टेनियस, इन, इन दोनों में से कोई एक ही चलेगा। लेट से एल वन की एल वन की साइज़ जो थी बड़ी थी तो इस केस में एल टू नल हो चुका है और एल वन not null है, और या फिर एल टू की साइज़ बड़ी थी तो इस केस में एल वन नल हो चुका है और एल टू नॉन नल है। तो इन दोनों में से कोई एक ही वाइल लूप चलेगा। अब हमारे पास आ, सिर्फ एक ही लिंक लिस्ट है तो हमको सिर्फ उसको कैरी में ऐड करते हुए जाना है। तो सेम चीज़ हम कर रहे हैं, आंसर के नेक्स्ट में डाल रहे हैं लिस्ट नोट जिसमें वैल्यू आएगी एल वन की वैल्यू प्लस कैरी। इधर हमने एल टू की वैल्यू भी ली थी लेकिन यहाँ पे सिर्फ एल वन की वैल्यू ले रहे हैं क्योंकि एल एल टू हमारा ख़त्म हो चुका है, नल हो चुका है। तो सेम चीज़ कर रहे हैं, यहाँ पे हम उसका रिमाइंडर सेव कर रहे हैं और कैरी में हम उसका क्वेश्चन डाल रहे हैं और एल वन को नेक्स्ट पॉइंटर पे सेट करते जा रहे हैं और आंसर को भी सेम चीज़ एल टू के साथ कर रहे हैं। उसके बाद जो हमने एक केस डिस्कस करा था जब कैरी की वैल्यू not null और we can say not zero है, तो जब कैरी की वैल्यू not zero है तो हमको एक एक्स्ट्रा नोड ऐड करनी पड़ेगी जिसमें क्या आएगा, जिसका सम, जिसमें वैल्यू क्या आएगी, सिर्फ आएगी कैरी। जैसे हमारा दोनों का सम कंप्लीट हो गया और कैरी बचा हुआ है हमारा टू और वन, टू तो कभी आ नहीं सकता ऐसे, जैसे कैरी वन बचा हुआ है तो हमको एक और ऐड करनी पड़ेगी नोड जिसमें हमारी वैल्यू होगी कैरी के बराबर। तो यहाँ तक हमारा पूरा लिंक लिस्ट बन गई जो आंसर की। अब जो हमारा आंसर वाला पॉइंटर है वो तो हमारा एकदम एंड में है, जो भी हमने लिंक लिस्ट बनाई है उसके एकदम एंड में चले गया हमारा आंसर वाला पॉइंटर। और तो हमें क्या रिटर्न करना था, स्टार्टिंग वाला पॉइंटर रिटर्न करना था। तो हमने रूट को आंसर पे सेट करा हुआ था जिस टाइम पे आंसर एकदम स्टार्टिंग में था। तो अभी रूट कहाँ पे पॉइंट कर रहा है, एकदम स्टार्टिंग नोड जो हमने इनिशियलाइज करी थी ज़ीरो, और इसके बाद हमारा सब कुछ जो सेव हो रहा है वो हमारा आंसर है। तो हम क्या रिटर्न कर रहे हैं, रूट का नेक्स्ट नोड, मतलब जो हमने ज़ीरो से इनिशियलाइज करा था वो छोड़ दिया और उसके बाद का जितना भी रहेगा वो हमारा इस इस रूट नेक्स्ट पॉइंटर से, रूट नेक्स्ट जो पॉइंटर है वो उसको पॉइंट कर रहा है उसकी फर्स्ट वैल्यू पे। तो ये लिस्ट नोट हमने रिटर्न कर लिया। अब जो चेकर है LeetCode का वो इस लिस्ट नोट को एक के बाद एक इटरेट करते जाएगा उसके नेक्स्ट नेक्स्ट पे जाके और हमारा आंसर कंपेयर करते जाएगा। तो हमको सिर्फ ये नेक्स्ट नोट जो है ये रिटर्न करना है। So this was the solution. Thank you for watching.